ये जो है, इसे देख के हमें क्या याद आता है? भाई, इसे देख के याद आता है हिंदुस्तान की, खासकर दिल्ली की, उत्तर प्रदेश की, मध्य प्रदेश की वो छोटी छोटी गलियाँ। मुझे तो खासकर याद आती है मेरठ की गलियाँ, जहाँ पे इस तरह का रिक्शा जो चलता है। और रिक्शे में होता क्या है भाई, रिक्शे में या तो लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होते हैं या फिर ढेर सारा सामान। सुबह सुबह आप देखेंगे कि सब्जियाँ जो है भर के थैलों में और बोरियों में जा रही हैं। कहाँ और क्या होने, वही पहुँचती है छोटी छोटी दुकानों में, गलियों में, जहाँ पर बनता है क्या स्ट्रीट फूड, यानी कि वो खाना जो हमारी संस्कृति से, जो हमारी देश की हर कोने कोने की, हर प्रांत की रीति रिवाजों से जुड़ा हुआ है। तो वह हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं करूँगा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत ऑन 100% वेज हेल्थ का डोज। ऑस्ट्रिया, वियना वहाँ का कैपिटल है। वहाँ पे एक अम्यूजमेंट पार्क है जिसका नाम है पार्टर। तो उस पार्क के अंदर एक fried ब्रेड मैंने बनती हुई देखी। तो आइए हम बनाते हैं हंगेरियन फ्लैट ब्रेड जिसका नाम है लांगो। तो बोल में लेते हैं मैदा, मैदा करीब डेढ़ से दो कप। ओके, लीवन करना है, फर्मेंट करना है, एक ही बात हुई। क्या करेंगे उसके लिए, हम एक लेंगे बोल, बोल के अंदर थोड़ी सी शुगर, यानी कि करीब एक चम्मच। ओके, शुगर के साथ साथ सॉल्ट, तो जितनी शुगर करीब करीब उतना ही सॉल्ट। बट बी केयरफुल कि ये जो quantity of sugar and salt है ये हमारे डो को बहुत ज़्यादा सॉल्टी ना बना दे। इसके अंदर हम डालेंगे ईस्ट पाउडर, तो करीब ये गया 10 ग्राम के आसपास इसमें ईस्ट पाउडर, या फिर एक छोटा चम्मच। इसके अंदर हम मिलाएंगे पानी। पानी मिला के इसे अच्छे से घोल लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। ओके, ये कर लिया हमने घोल तैयार। अब ये घोल जो है ईस्ट, सॉल्ट एंड शुगर का सीधा फ्लावर के अंदर। तो एक तरह से जिस तरह सार डो बनाई जाती है करीब करीब वैसा ही प्रोसेस है, बट इसको बहुत ज़्यादा देर तक फर्मेंट नहीं करना है, यानी कि इसे रखना होगा करीब डेढ़ से दो घंटा ही। पहले गूंद लेते हैं और कंसिस्टेंसी चेक करते हैं। जब हल्की सी ये ब्रेड क्रम्ब जैसी कंसिस्टेंसी इसमें आ जाएगी तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बटर। तो there goes two to three blobs of butter. अब करते हैं इसको नीड। बटर हल्का फ्लेकी, ओके, अब कर लेते हैं डो फिनिश। डो रेडी है, थोड़ा सा इसे नॉक कर लेते हैं, हल्का सा इसे बनाएंगे स्मूथ। और स्मूथ बनाने के बाद क्या करना है भाई, इसे रखना है इस बोल के अंदर ताकि ये फर्मेंट हो जाए। जब ये फर्मेंट होगा तो करीब यहाँ तक ये ऊपर उठ के भर जाएगा एंड एकदम लाइट हो जाएगा। जो टाइम है वो करीब दो घंटा ढाई घंटा। मेरे पास ऐसा डो फर्मेंट किया हुआ तैयार है। यहाँ पर साथ में मेरे पास ऑयल है कढ़ाई में जो एकदम धीमी आंच पर गर्म हो रहा है। डो लेते हैं एंड लेट्स कंपेयर फर्स्ट। तो ये देखिए, जो मैं बात कर रहा था डो की, जस्ट सी द डिफरेंस. ये यहाँ पर है, दो घंटे बाद आप देख सकते हैं कितना ये राइज हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हल्का सा फ्लावर डस्ट करेंगे और इसे नॉक करके फिर इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब क्या करना है, इसकी छोटी छोटी गोलियां काटेंगे और इन्हें यहीं पर हम देंगे पाँच से सात मिनट का रेस्ट। तो हम इसके लिए बनाएंगे थोड़ा सा गार्लिक वाटर। तो गर्मा गर्म तेल के अंदर कुछ कलियां लहसुन की और इनको करते हैं डीप फ्राई। बोल में लेंगे थोड़ी सी शुगर, एक चुटकी, और साथ में सॉल्ट। करते हैं इसे मिक्स। थोड़ा सा इसमें पानी। हमारा गार्लिक हो गया है पूरी तरह से ब्राउन, पूरी तरह से ब्राउन हो गया है। अब क्या करना है, इसको इस पानी के अंदर डिप करना है सो दैट गार्लिक का जो फ्लेवर है और हल्का सा जो ऑयल है इस पानी में अच्छा सा एक फ्लेवर लाएगा और इसे बना देगा फ्लेवर्ड गार्लिक वाटर। तो ये हुआ गार्लिक वाटर तैयार। इसको रखते हैं यहाँ। अब आगे बढ़ते हैं हमारी डो के साथ। हल्का सा फ्लैट, बहुत हल्के हाथों से रोल करना है, don't press it too hard. Oil करते हैं चेक, लुक्स परफेक्ट। अब डालते हैं इसको फ्राई करने के लिए। ये गई इसके अंदर। हल्का हल्का आप इसे जो है, बिकॉज फर्मेंटेड है, फूलते हुए देखेंगे, घबराइए मत। थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे और और अच्छे से इसे फूलने देंगे। एक से डेढ़ मिनट की फ्राइंग के बाद क्या करना है, इसको चेक करना है कि दूसरी तरफ कलर आया नहीं आया, तो आने का इंतजार। And we will roll out another bread. आइए चेक करते हैं langos जो है कितनी फ्राई हुई। एक तरफ कलर आ गया था, हमने इसको पलट दिया था, अब दूसरी तरफ से भी परफेक्ट रेडी। निकालते हैं, बाकी भी इस तरह फ्राई कर लेते हैं।
ये गई फ्राइंग के लिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि थोड़े बहुत langos हमने फ्राई कर लिए। हंगेरियन फ्लैट ब्रेड जो है और कैसे सर्व की जाती है मैंने आपको बताया था। तो फ्राई करने के बाद क्या करना है, इसके ऊपर गार्लिक वाटर थोड़ा सा, ताकि जब ये मीडियम हॉट हो, एकदम ज़्यादा गर्म नहीं हो, तो सोक इन कर ले इसे। अब this is totally optional, garlic water नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो कोई बात नहीं, हल्का हल्का ये सीप इन कर जाएगा और बहुत अच्छे से फ्लेवर्स जो है गार्लिक के इसकी वजह से आएंगे। ये लीजिए, गया इसके अंदर गार्लिक वाटर। एक और जो है फ्राई हो रहा है उसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए करीब करीब तैयार है। ओके, जब तक ये फ्राई हो रहा है आइए गैस बंद कर देते हैं। इतनी हीट में ये फ्राई हो जाएगा। प्रेजेंटेशन की तैयारी कर लेते हैं। तो प्रेजेंटेशन के लिए क्या करना है, अच्छी सी प्लेट, गर्मा गर्म ब्रेड, हंगेरियन फ्लैट ब्रेड। अब इस वाले पे गार्लिक वाटर नहीं डाला है मैंने, लेकिन इसको हल्का सा ज़्यादा क्रिस्पी रखा हुआ है। किस लिए वो भी देखते हैं, लेकिन पहले रखते हैं ये ब्रेड। अभी कितनी क्रिस्पी है, कितनी स्वादिष्ट है, ये स्वाद मैं ले लेता हूँ, आप रिकैप का स्वाद लीजिए।
Langos बनाने के लिए एक बोल में एक से दो कप मैदा लें, दूसरे बोल में एक चम्मच शक्कर, स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच यीस्ट पाउडर और थोड़ा पानी डालकर मिक्स कर लें। मिक्सचर को मैदा में मिला दें। अब एक चम्मच बटर डालें और पानी मिलाते हुए डो तैयार करें। डो को दो घंटे का रेस्ट दें और उसके बाद नाइफ से कट कर छोटी-छोटी गोलियां बनाएं। पॉट में पाँच से छह लहसुन की कलियों को डीप फ्राई करें। एक बोल में एक चुटकी शक्कर, एक चुटकी नमक और दो से तीन चम्मच पानी डालकर लहसुन की कलियां डिप करें। डो से बनी गोलियां लेकर langos की शेप दें। गरम ऑलिव ऑयल में ब्राउन होने तक langos डीप फ्राई करें। फ्राई करने के बाद langos को प्लेट में लेकर लहसुन का पानी स्प्रेड करें। प्रेजेंटेशन के लिए प्लेट में langos लेकर सार क्रीम, थाइम, शक्कर, कुटी काली मिर्च, मोज़रेला चीज, लहसुन की कलियों और माइक्रोग्रीन से गार्निश करें। आपकी langos तैयार है।
मैं थोड़ी सी हंगेरियन फ्लैट ब्रेड ट्राई करता हूँ, तब तक आप एक छोटा सा ब्रेक ले लीजिए। ये स्वादिष्ट है, ब्रेक के बाद और भी अच्छा सा स्वाद आएगा। See you after a very short break.
पिकल से सूप तैयार करना, well that's also an art. Street food में हांगकांग के अंदर जब हम जाते हैं तो क्या देखते हैं, मैंने देखा, खासकर ये नोटिस किया कि बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां पर लाइन से दुकानें हैं, स्ट्रीट फूड मिल रहा होता है और कई पॉट में से स्टीम निकल रही होती है। तो एक जगह जाके मैंने पूछा कि भाई जो स्टीम है इसके अंदर पिकलिंग की खुशबू क्यों आ रही है, तो उन्होंने मुझे बताया कि भाई ये बन रहा है kimchi soup. तरह तरह की kimchi बनती है वहाँ पर, कैबेज से बनती है, चाइनीज़ कैबेज से बनती है। हम बनाएंगे नॉर्मल हिंदुस्तानी कैबेज से बना हुआ kimchi soup. एक कैबेज, कैबेज को बस ये जो अंदर का डंठल है थोड़ा सा इसको हम ट्रिम कर देंगे, बीच में से इस तरह काटेंगे जैसे हम अनियन स्लाइस करने के लिए काटते हैं। ये हो गया। अब लेते हैं एक अच्छा सा बोल, पॉट, जो भी आप इस्तेमाल करना चाहें। बोल के अंदर चिली पेस्ट डेढ़ से दो बड़े चम्मच। चिली पेस्ट के अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा तिल, तीन से चार चम्मच। चिली पेस्ट में अक्सर सॉल्ट होता है, बट यहाँ हम सॉल्ट ऐड कर रहे हैं बिकॉज हम चाहते हैं कि कैबेज के अंदर वो सॉल्ट सीप इन हो जाए। ऑप्शनल है अगर आप क्रश पेपर का इस्तेमाल करना चाहें। आ, इसके साथ साथ इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हनी, दो छोटे चम्मच के करीब इसमें हनी। इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा गार्लिक। गार्लिक को क्या करना है, जस्ट फ्लेक इट. गार्लिक सीधा मिक्सचर के अंदर। गार्लिक के साथ साथ हमें यहाँ पे बहुत थोड़ी सी चिली फ्लेक्स इस्तेमाल करनी है। चिली पेस्ट भी है, चिली फ्लेक्स भी है। ये किया हमने मिक्स। ओके, इसके अंदर फ्लेवर को आगे बढ़ाने के लिए हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं तिल का तेल, तीन से चार बड़े चम्मच। अब आइए इसे मिला लेते हैं। मिलाने के बाद क्या करना है, जो हमारी कैबेज है वो इसके अंदर मिक्स करनी है, फोल्ड करनी है। तो ये हमारी कैबेज, कैबेज को कर देते हैं अच्छे से फोल्ड ताकि जो ये मसाला हमने तैयार किया है पूरी तरह इसमें ये कोट हो जाए। ओके, इस समय अगर आपको लग रहा है कि ये जो मैरिनेशन है या ये पेस्ट है जो हमने तैयार किया था ये कैबेज की क्वांटिटी के हिसाब से काफ़ी कम है, घबराइए मत, क्योंकि कैबेज जब आप रखेंगे चार से पाँच दिन एक जार के अंदर जैसे हम अचार डालते हैं तो धीरे धीरे ये रिड्यूस होगा, और जब रिड्यूस होगा चार पाँच दिन के बाद तो देखिए कैबेज का मॉइस्चर, कैबेज का पानी दिखाई देगा कुछ इस तरह का। अब आगे बढ़ते हैं, एक पैन, पैन में लेंगे थोड़े से मशरूम, kimchi soup की शुरुआत। अब पैन के अंदर लेते हैं थोड़ा सा तिल का तेल, दो बड़े चम्मच। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसके अंदर ये स्लाइस किए हुए मशरूम, मशरूम को लेते हैं पका अच्छे से। यहाँ पर मशरूम जो है हम चाहेंगे कि पूरी तरह से ब्राउन हो जाए, इसके लिए थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे।
जब तक हमारे मशरूम यहाँ पक रहे हैं, थोड़ा सा जिंजर यानी कि अदरक काट लेते हैं। तो ये बारीक कटी हुई अदरक इसके अंदर, क्या बात है, अच्छे से मिलाते हैं। थोड़ी देर इसे और पकने देते हैं जब तक ये पक रहा है। We want some onions, तो लेते हैं एक प्याज, स्लाइस करके इस्तेमाल करेंगे। आधा प्याज यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये गया इसके अंदर। And now stir and cook. इस स्टेज में हम इसमें डालेंगे दो से तीन गार्लिक की कलियां। इस स्टेज पर हम ये नोटिस करेंगे कि पैन के नीचे जो है काफ़ी सारे मशरूम के जूसेस जो हैं कैरमलाइज होकर एक अच्छा सा कलर दे रहे हैं। So we want to deglaze our pan with water. हाँ हाँ हाँ, देखिए हल्का सा स्टॉकिश कलर आ गया, हल्का सा लाइट ब्राउनिश कलर इसके अंदर आ रहा है, धीरे धीरे डेवलप हो रहा है। जैसे ही बॉयल आएगा इसमें हम ऐड करेंगे हमारी kimchi. तब तक क्या करेंगे, तब तक लेते हैं थोड़ा सा तोफू और तोफू को काट लेते हैं छोटी छोटी क्यूब्स में। क्यूब्स में काट के इसको लेते हैं एक बोल के अंदर और इसके अंदर थोड़ा सा सोया सॉस, करीब one and half spoon. Tofu को कीजिए इससे मैरिनेट, तो हल्का सा इसके ऊपर ब्लैकिश कलर आ जाएगा। Tofu is also ready. Check करते हैं boil. Yes, it's boiling nicely with lots of flavours. तो आइए अब डालते हैं हमारी kimchi यानी कि pickled cabbage along with the water. एक पॉट जब हम सूप बना रहे हैं तो करीब करीब आधा जार kimchi हमने इसमें इस्तेमाल कर लिया है। Kimchi और उसका लिक्विड डालने के बाद हाई फ्लेम मिक्स, बहुत अच्छे अच्छे फ्लेवर्स आ रहे हैं। इसको होने देंगे हम बॉईल, थोड़ा सा सूप मैच्योर हो जाएगा, फिर करेंगे इसकी प्रेजेंटेशन। तैयारी स्टार्ट कर देते हैं। हमारा सूप हॉट है, बबली है, हेल्दी है, स्टीमी है, बहुत सारे अच्छे अच्छे इसके अंदर एलिमेंट्स हैं। इसके साथ साथ इसका एक रिकैप भी है, प्लीज देख लीजिए।
Kimchi soup बनाने के लिए एक पत्ता गोभी को डाइसेस में कट कर ले। एक बोल में डेढ़ से दो चम्मच लाल मिर्च का पेस्ट, तीन से चार चम्मच तिल, स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच कुटी काली मिर्च, दो छोटे चम्मच शहद, दस से बारह कटी लहसुन की कलियां, एक छोटा चम्मच कुटी लाल मिर्च और तीन से चार चम्मच तिल का तेल डालकर मिक्स करें।
अब कटी पत्ता गोभी को मिक्सचर के साथ अच्छे से कोट करें और चार से पाँच दिन के लिए जार में डालकर रख दें। पॉट में दो चम्मच तिल का तेल गरम करें। इसके बाद दो मशरूम की स्लाइसेस, स्वाद अनुसार नमक, एक बारीक कटी अदरक, आधा प्याज की स्लाइसेस, दो से तीन लहसुन की कलियाँ और दो कप पानी डालकर कुक करें। अब दूसरे बोल में एक कप टोफू की क्यूब और डेढ़ चम्मच सोया सॉस मिक्स कर मैरिनेट करें। पॉट में बॉईल आने पर kimchi soup पोर करें और सूप कुक करें। प्रेजेंटेशन के लिए बोल में टोफू क्यूब्स लेकर मशरूम की स्लाइसेस, कुछ धनिए के पत्ते, आधा कप बॉइल्ड फूल गोभी और ब्रोकली रखें। पॉट से सूप लेकर बोल में डालें। धनिए की पत्तियों, ब्रोकली, कुटी लाल मिर्च और तिल के तेल से गार्निश कर सर्व करें। आपका kimchi soup तैयार है।
हांगकांग से वापस आएँगे, बांग्लादेश की तरफ रुख करेंगे। अगला street food from Bangladesh after a short break. आलू और गोभी, बांग्लादेशी स्ट्रीट फूड की मैं बात कर रहा था ब्रेक पर जाने से पहले। बांग्लादेश के अंदर और कलकत्ता के अंदर भी कहीं कहीं एक ऐसा समोसा बनता है जिसके अंदर आलू, गोभी, मटर, नट्स यानी कि मूंगफली, किशमिश, नारियल, इन सभी को डाल के एक प्यारा सा स्वाद लाया जाता है। तो हम बनाते हैं Calcutta samosa. सबसे पहले हमारे पास आलू है, छोटी छोटी डाइसेस काटिए, छिलका निकाल के, इसके बाद इसे देसी घी में पका लीजिए, हल्का फ्राई कर लीजिए। सिमिलर वे में हमें पकानी है गोभी। तो ये रही गोभी, इसके छोटे छोटे फ्लावर्स काटें। आलू का जो साइज है करीब करीब उससे मिलता जुलता देखिए, ऑलमोस्ट शुड बी इक्वल। एक पैन जो इसे गर्म करना है, इसके अंदर हम लेंगे देसी घी, एक और दो छोटे चम्मच। जो हम बनाएँगे रिफाइंड फ्लावर मैदे से, दो से तीन बड़े चम्मच। इसमें हम मौन के लिए डालेंगे देसी घी, एक छोटा चम्मच, सॉल्ट स्वाद अनुसार। घी जो है खुशबू से पता चल रहा है कि गर्म हो गया है, तो इसमें हम डालेंगे करीब डेढ़ चम्मच जीरा, नारियल, आगे हमारा डो, ब्रेड क्रम जैसा टेक्सचर इसमें आ गया है।
फ्लेकी एंड नाइस। नारियल में बहुत अच्छी सी खुशबू जो है आना शुरू हो गई है, विच मीन्स नारियल थोड़ा सॉफ्ट हो गया है, हल्का हल्का पक गया है। अब यहाँ पर मैं कच्ची मूंगफली होल इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप चाहें तो हल्का चॉप करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गीली मूंगफली हो तो उसका भी आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। बारीक कटी हुई अदरक, एक चम्मच यहाँ पर किशमिश का इस्तेमाल किया। लेट्स मिक्स एवरीथिंग. इसके अंदर कुछ मसालों का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हम डालते हैं इसके अंदर धनिया पाउडर आधा चम्मच, हल्दी का पाउडर एक चौथाई छोटा चम्मच, रोस्टेड जीरा पाउडर एंड चिली पाउडर आधा छोटा चम्मच। इन्हें मिला देना है अच्छे से। अब इसके अंदर क्या डालना है, हरे मटर के दाने आधा कप। इस समय चाहें इसके अंदर तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं जो हमारे हरे मटर के दाने हैं एकदम सॉफ्ट हो जाएं। अब हमारा जो डो है बस निकाल लेते हैं इसको चॉपिंग बोर्ड के ऊपर। तो ये साइड से ट्रिम, सब कुछ तैयार। इसके अंदर जो भरना है उसे चेक करते हैं। हमारे ग्रीन पीस देखिए काफी सॉफ्ट हैं, इनको थोड़ा सा इस तरह से मैश कर लेंगे और इसके अंदर मिलाने हैं हमारे आलू। तो ये हमने डाले इसमें आलू, ये करीब एक मध्यम आकार का आलू जो उबाल के फ्राई करके रखा हुआ, उसी हिसाब से क्वांटिटी में इसमें हम डालेंगे कॉलीफ्लावर। थोड़ा सा इसे भी कर देंगे इस तरह प्रेस। आगे बढ़ते हैं, पानी पेस्ट्री के चारों तरफ, इसके अंदर फिलिंग। खास स्वाद लाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे यहां पर कसूरी मेथी। ये डालेंगे इसके ऊपर और ऐसे डालने से फ्लेवर तो अच्छा आएगा ही। Time to close the samosa. तो भाई हमने समोसे जो है शेप देके तैयार कर लिए, फ्राइंग में डाल देते हैं। तो लीजिए समोसे तैयार हैं, निकालते हैं। अब गैस कर देते हैं बंद और करते हैं हमारी सिंपल सी प्रस्तुति।
तैयार है समोसा कलकत्ता वाला, यानी कि कोलकाता समोसा या Calcutta Samosa. रिकैप के साथ देख लीजिए।
Calcutta samosa बनाने के लिए बोल में दो से तीन चम्मच मैदा, एक छोटा चम्मच देसी घी और स्वाद अनुसार नमक डालकर डो तैयार करें। पैन में दो छोटे चम्मच देसी घी गरम करें, डेढ़ चम्मच जीरा, तीन से चार छोटे चम्मच बारीक कटा नारियल, दो चम्मच कच्ची मूंगफली, एक छोटा चम्मच बारीक कटी अदरक, एक चम्मच किशमिश, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच रोस्टेड जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करें। अब आधा कप हरे मटर के दाने और एक चौथाई कप पानी डालकर अच्छे से मिक्स करें। पैन में एक कटा fried आलू और एक कप fried गोभी डालकर अच्छे से मिक्स करें। डो लेकर रोल करें और समोसा बेस तैयार करें। समोसे के बेस पर मिक्सचर रखें और एक चुटकी कसूरी मेथी स्प्रिंकल कर सील करें। गरम ऑलिव ऑयल में समोसों को डीप फ्राई करें। प्रेजेंटेशन के लिए प्लेट में चाय के साथ समोसों को रखें। fried मूंगफली, किशमिश, हरे मटर के दाने और पुदीने के पत्तों से गार्निश करें। रोस्टेड जीरा पाउडर डालकर सर्व करें। आपकी Calcutta Samosa तैयार है।
पूरा ग्लोब जो है एक तरह से स्ट्रीट फ़ूड का बहुत बड़ा सा बुके है। अब बुके को किस तरह से एक्सपीरियंस करना है, घूम घूम के ट्रैवल कर करके, लेकिन हमारे पास समय कहाँ होता है ट्रैवल करने का। तो बस मैं हूं आपके साथ, कुछ ऐसी मेमोरीज स्ट्रीट फ़ूड को लेकर आता रहता हूं, बहुत सारे ऐसे खाने लेकर आता रहता हूं। आपके पास कुछ यादें हैं, कुछ बातें हैं, कुछ सवाल हैं, हमसे जुड़िए veg at living foods dot com पर या फिर लिविंग फूड्स की सोशल मीडिया हैंडल्स पर। यहाँ पर पहुंचाइए अपने सजेशंस। तब तक मैं क्या करूंगा भाई, मेरा समय हो रहा है गार्डन में जाकर इंस्पायर होने का, कुछ सोचने का, नई रेसिपीज प्लान करने का, ताकि 100% वेज पर आप तक पहुंचा सकूं हेल्थ का dose. Stay healthy, stay fit and be vegetarian, cause it is a good memory.